सबके पास तो आधार कार्ड होगा ही। जैसे आप सभी को मैंने थंबनेल में दिखाया है कि आधार कार्ड में अब डॉक्यूमेंट को अपलोड करना ज़रूरी है। अब डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं कीजिए तो आपका आधार कार्ड रद्द हो सकता है, ठीक है। यानी पैन कार्ड में जब लिंक हो रहा था आधार कार्ड तो उस टाइम ने फ्री ऑफ कॉस्ट हो रहा था, तो उस टाइम कोई लोग ने नहीं कराया, यानी लगभग लोग ने कराया और कई लोग ने नहीं कराया। तो उस स्थिति में क्या हुआ था कि डेट उसका बढ़ाया गया था और फिर उसका पर कुछ चार्ज रखा गया था, पाँच सौ रुपये चार्ज रखा था फर्स्ट टाइम में। और सेकेंड टाइम में फिर जब डेट बढ़ाया गया तो उसमें आपको पाँच सौ की जगह पर आपको एक हज़ार रुपये चार्ज रखा गया। तो उस स्थिति में आपको हो सकता है आपको आधार कार्ड में भी इस तरह का प्रॉब्लम आ जाए। तो इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जो भी अभी तक आपने अपलोड नहीं किया है डॉक्यूमेंट को आधार कार्ड में, तो आधार कार्ड में प्रूफ के तौर पे डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लीजिए। डॉक्यूमेंट क्या क्या अपलोड करना है उन सभी का मैं पूरा जानकारी बताया हूँ इस वीडियो में, और क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा और कैसे अपलोड करना है उन सभी का पूरा प्रोसेस बताया है, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, सभी फ्रेंड को शेयर कर दीजिए। तो डॉक्यूमेंट को आधार कार्ड में अपलोड करना बहुत ही जरूरी है, तो अपना अपना जो भी डॉक्यूमेंट होगा डॉक्यूमेंट को अपना अपलोड आधार कार्ड में कर लीजिए। नहीं कीजिए तो आपको आगे चल के दिक्कत हो सकता है, इसलिए आप अपना डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लीजिए।
सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है, यहाँ पर टाइप करना है U I D A I, ये वाला वेबसाइट टाइप कीजिएगा और टाइप करने के बाद आपको इस तरह से दिखेगा, या mobile se या सिस्टम से दोनों से कर सकते हैं। mobile se कीजिएगा तो डेस्कटॉप साइट कर लीजिएगा। ये वाला वेबसाइट टाइप करने के बाद फर्स्ट वाला वेबसाइट ये ओपन कीजिएगा, यहाँ से लैंग्वेज अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी लैंग्वेज आप सेलेक्ट करना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पर ओपन होगा कुछ इस तरह से डॉक्यूमेंट। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इसको कट कर लेना है यहाँ से, ठीक है। कट करने के बाद यहाँ पर ये वाला जो वेबसाइट दिख रहा है my Aadhaar dot U I D I, यहाँ से क्लिक करके बैक करके यहाँ पर फिर से क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक करने के बाद पेज ओपन होगा, जो आपको कुछ ऐसा पेज देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको लॉगिन करना होगा, यहाँ से लॉगिन वाला पर क्लिक कीजिएगा और लॉगिन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर आपको लॉगिन करने का ऑप्शन खुलेगा। तो यहाँ पर आधार नंबर और यहाँ कैप्चा डालना होगा, ये वाला कैप्चा इस बॉक्स में फिल करना होगा, ओ टी पी पर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर चलिए मैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट को यहाँ पर सारा डिटेल भर लिया, आधार नंबर और कैप्चा, यहाँ पर ओ टी पी डाल लिया यहाँ पर से, ठीक है, और लॉगिन पर क्लिक करूँगा। आप लॉगिन पर क्लिक करोगे तो आप इस तरह से कुछ लॉगिन हो जाओगे। तो लॉगिन हो जाने के बाद ऐसा पेज देखने को सारा डिटेल यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर अब क्या करना है, यहाँ पर आपको देखिए डेट बताया गया है आपको कि ये जो सर्विस है डॉक्यूमेंट अपडेट में, तो यहाँ पर सर्विस जो है आपको चौदह छः दो हज़ार चौबीस तक ये कर दिया गया है डेट को। पहले क्या था डेट इसका कि इकतीस मार्च 2024 तक डेट था, लेकिन अब बढ़ाकर यहाँ पर आपको चौदह छः दो हज़ार चौबीस तक कर दिया गया है डेट को, ठीक है। तो इस तरह से अपडेट कर दिया गया। यहाँ पर आप अपना ध्यान देंगे बात को कि जैसे पैन कार्ड में यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड हो रहा था ना, जैसे आधार लिंक हो रहा था तो फ्री ऑफ कॉस्ट हो रहा था, कई बार यहाँ पर चांस दिया गया लेकिन कई लोग ने नहीं किया। तो उसके बाद फिर क्या किया कि पाँच सौ रुपये पहले लगाया गया लिंक चार्ज, इसके बाद एक हज़ार रुपये लिंक चार्ज लगाने गया। तो वहाँ पर आपको समझदारी से काम कर लेना है कि पहले आप फ्री ऑफ कॉस्ट अगर हो रहा है तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट कर लीजिए यहाँ पर, और नहीं तो फिर आपको उसी तरह से पैन कार्ड में जैसा हाल हुआ उसी तरह से पैन कार्ड का जैसा हाल आपको आधार में भी यहाँ पर भी देखने को मिल सकता है। इसलिए यहाँ पर आपके पास टाइम है, फ्री ऑफ कॉस्ट अभी हो रहा है, तो यहाँ पर अपना क्लिक करके यहाँ पर सारा डॉक्यूमेंट अभी अपलोड कर लीजिए।
तो चलिए मैं यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट अपडेट करके दिखा देता हूँ। आपके पास जो जो डॉक्यूमेंट होगा आप डॉक्यूमेंट लगा लीजिएगा, मैं आपको प्रूफ दिखाऊंगा क्या क्या उसमें डॉक्यूमेंट लगेगा और सभी डॉक्यूमेंट यहाँ पर लगा कर यहाँ पर अपना अपना अपडेट कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट को अपडेट कर सकते हैं। तो फिलहाल अभी चौदह छः दो हज़ार चौबीस तक डेट है इसका। चलिए यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करके दिखाता हूँ कि इस तरह से डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। तो यहाँ पर क्लिक कीजिएगा इस तरह से। क्लिक करने के बाद पेज ओपन होगा, जो यहाँ पर आपको डिटेल्स बताया गया है, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट चौदह छः दो हज़ार चौबीस तक रखा गया है। अब यहाँ पर नेक्स्ट सेक्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर भी डिटेल बताया है क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, कैसे कैसे करना है, स्टेप यहाँ पर दिखाया गया है। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट का सेक्शन दिख रहा है, यहाँ पर फिर से क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट में सारा जो जो नाम रहेगा आपको देखने को मिल जाएगा। जो यहाँ पर आपको एड्रेस, नाम, पिताजी का नाम सब रहेगा। यहाँ पर I verify that the above details are correct, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। अगर डिटेल्स कहने का मतलब है कि डिटेल्स यहाँ पर जो दिया गया है वो डिटेल आपका सही है तो यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। अगर नहीं है तो आप आधार सेंटर जाकर सुधार करा लीजिएगा, ठीक है। तो मेरे यहाँ पर सारा डिटेल यहाँ पर सही है। इसके बाद यहाँ पर जो डिटेल सही है तो आप आगे की प्रोसेस कीजिए। अगर डिटेल सही नहीं है तो आप अपने पहले आधार सेंटर जाकर सुधार कराइए। सुधार कराने के बाद यहाँ से आप क्लिक कर लीजिएगा। अगर मान लीजिए एड्रेस सुधार करना है तो कमेंट कीजिएगा, मैं आपको वीडियो अपलोड कर दूंगा जिससे आप घर बैठे एड्रेस को सुधार कर सकते हैं। उसके लिए मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। चलिए यहाँ पर डिटेल सही है, नेक्स्ट पर क्लिक करूँगा और नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं यहाँ पर पेज ओपन होगा, जो यहाँ पर आपको फॉर्मेट दिया गया है क्या क्या यहाँ पर अपलोड करना है। जैसे यहाँ पर दो एम बी से कम होना चाहिए, जे पी जी हो या पी एन जी हो या पी डी एफ फाइल हो, इन तीनों में से कोई भी फाइल होगा तो यहाँ पर अपलोड कर लीजिए। सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में क्या क्या अपलोड करना है आप देखिए। सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में यहाँ पर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में यहाँ पर आपको सब कुछ डिटेल्स बताया गया है। इसमें से आप डॉक्यूमेंट को रीड कर लीजिएगा, ठीक है। जो जो आपके पास इसमें से अवेलेबल होगा ना, जैसे यहाँ पर दिखाया गया ये सब डॉक्यूमेंट है, ठीक है। जैसे मार्कशीट है, बैंक पासबुक है, और यहाँ पर S C S T O B C certificate जो भी होगा आपके पास, या स्कूलिंग लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस हो, या पासपोर्ट हो, मनरेगा कार्ड हो, और राशन वगैरह जो भी होगा आपके पास, या वोटर आईडी कार्ड, ये सब, तो ये सब इनमें से डॉक्यूमेंट कोई भी एक अपलोड कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट में यहाँ पर अपना सर्टिफिकेट के रूप में, यानी कि जो प्रूफ के रूप में मैं यहाँ पर मार्कशीट देने वाला हूँ। तो यहाँ से जो भी डिटेल्स आपको देखने को मिलेगा ना, तो यहाँ से आप चूज कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ से अपना एक डॉक्यूमेंट कोई भी अपना चूज कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पर सब कुछ बताया, यहाँ पर वोटर आईडी कार्ड की भी ऑप्शन है, तो अपने पास जो भी होगा वो अपलोड कर लीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लेता हूँ। इस तरह से आपको क्लिक करना होगा यहाँ पर, ठीक है। क्लिक करने के बाद इस तरह से डॉक्यूमेंट बताएगा, ओके कीजिएगा। ओके करने के बाद यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट को यहाँ पर व्यू डिटेल्स पर क्लिक करके यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। इस पर क्लिक कीजिएगा, कंटिन्यू टू अपलोड पर क्लिक कीजिएगा और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्या है, डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है इसमें से, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड कर लिया, जो यहाँ पर प्रीव्यू के रूप में आपको देखने को मिल जाएगा, या इस तरह से ग्रीन हो जाएगा, तो आपको डॉक्यूमेंट अपलोड यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। अब नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो एक आपको एड्रेस प्रूफ के रूप में आपको डॉक्यूमेंट को देना होगा। तो एड्रेस प्रूफ में रूप में आप क्या दे रहे हैं, तो यहाँ से अपना चूज कर लीजिएगा, फिर से यहाँ से जो भी आप दे रहे होंगे। चलिए मैं यहाँ पर यहाँ पर जो अपलोड किया था प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के रूप में, ठीक है, और नीचे अपलोड करना है प्रूफ ऑफ एड्रेस प्रूफ के रूप में। तो यहाँ से अपना डॉक्यूमेंट को चूज कर लीजिएगा, आपके पास जो भी होगा, जैसे ओबीसी सर्टिफिकेट वगैरह जो भी होगा, बिल होगा, बिजली बिल होगा, गैस सिलेंडर वाला बिल होगा, बैंक पासबुक होगा, जो भी होगा, इसमें से अपना डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लीजिएगा। तो मेरे पास यहाँ पर आ, मैं अपना डॉक्यूमेंट यहाँ पर ओबीसी सर्टिफिकेट रखा हूँ ना, तो मैं यहाँ पर इसमें से कोई भी एक ओबीसी सर्टिफिकेट वगैरह वाला मैं यहाँ पर चूज कर लूँगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि सब कुछ यहाँ पर डिटेल दिया गया है, यहाँ पर ओबीसी सर्टिफिकेट वगैरह सब कुछ। तो मैं यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेता हूँ, गवर्नमेंट हो या सेंट्रल हो, इनमें से कोई भी ओबीसी सर्टिफिकेट आप डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर ओबीसी सर्टिफिकेट डालने वाला हूँ, सेंट्रल लेवल का मेरे पास है, तो मैं यहाँ पर अपलोड कर लूँगा। आपके पास जो होगा आप डाल लीजिएगा, ठीक है। यहाँ डालने के बाद इस तरह से आपको यहाँ भी ग्रीन हो जाए। ग्रीन हो जाने के बाद अब क्या करना है, नीचे यहाँ पर जो डिटेल्स है ना, डिटेल्स यहाँ पर आपको नीचे यहाँ पर ग्रीन कलर में जो है यहाँ पर समझिए यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड हुआ है। और नीचे जो डॉक्यूमेंट है ना, यहाँ पर आपको जो मैंने आपको प्रूफ के तौर में सब कुछ दिखाया क्या क्या डॉक्यूमेंट देना था, ठीक है। और नीचे आइएगा, स्क्रॉल डाउन करने के बाद मैंने यहाँ पर देखिए आपको अपलोड किया है ओबीसी सर्टिफिकेट और एस सी एस टी का जो भी है, तो मैंने अपलोड कर लिया यहाँ पर। इसके बाद इस पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पर नेक्स्ट का सेक्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि डॉक्यूमेंट आपने जो दिया है क्या वो डेमोग्राफी के रूप में आधार में सही है डिटेल, तो यहाँ पर कंफर्म कीजिएगा, अगर नहीं है तो यहाँ पर कैंसिल कीजिएगा। मेरा डिटेल सही है तो मैं यहाँ पर कंफर्म ओके पर क्लिक करूँगा और ओके पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर इस तरह से डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएगा। डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड हो चुका है। अपलोड होने के बाद यहाँ पर आपको सर्विस देखने को मिलेगा। यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए तो यहाँ पर फिर से यहाँ पर डॉक्यूमेंट यहाँ सबमिट का यहाँ पर फाइनल दिखा देगा। यहाँ पर आपका एक एक्नॉलेजमेंट नंबर जमा हो जाएगा जो आपको आज के डेट में यहाँ पर देख रहे हैं। यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड हो जाएगा इस तरह से। और यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट को आप इस तरह से प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर सभी कुछ डिटेल दिया गया, जैसे Aadhaar number, S R N number और invoice number free of cost है। यहाँ पर आप यहाँ पर डेट भी देख रहे हो कि आज इस डेट में इस, इस टाइम में आपको मैंने डॉक्यूमेंट अपलोड करके दिखाया है। तो इस तरह से अपना डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, सभी फ्रेंड को शेयर कर दीजिएगा, ताकि अभी अभी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हो रहा है, आप फ्री ऑफ कॉस्ट कर लीजिए।
तो चलिए फिलहाल मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।